नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे CRYPTO MARKET से जुड़ी आज की कुछ बड़ी अपडेट्स की और उसके साथ ही इंडियन Exchanges के लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होते हुए नजर आ रही है। काफ़ी बड़ा कंसर्न जो यहाँ पर इंडियन Exchanges को काफ़ी बड़ा नुकसान देता हुआ नजर आ रहा है। और उसके साथ ही एक बहुत बड़ा सवाल जो यहाँ पर क्रिप्टो इन्वेस्टर्स के मन में घूम रहा होगा कि ये बियर मार्केट कब खत्म होगा और कब यहाँ पर जो BULL मार्केट है वो हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है। ऑलमोस्ट अगर आप देखें यहाँ पर जो नवंबर का मंथ था उसके बाद से जो मार्केट है वो डाउन में जा रहा है, लगातार डाउन में जाने के बाद अब अगर आप देखें यहाँ पर जो प्राइस है ऑलमोस्ट बीटीसी का 17-18 के अराउंड तक आ चुका है। तो कब यहाँ पर जो बीटीसी है वो बाउंस बैक करेगा, कब मार्केट उठेगा और अभी आपको इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। सबसे पहले अगर हम मार्केट की बात करें, लास्ट 24 आवर्स में 0.08% अभी भी डाउन में और total market cap 863 billion dollar. BTC की अगर हम बात करें 19,000 डॉलर के अराउंड ये अभी है, मतलब यहाँ पर कहीं ना कहीं जो 18-19 का एरिया है उस पर ही ये बना हुआ है। 18,966 इसने हिट किया था लोएस्ट प्राइस। इसके अलावा जो 2021 है इसको इसने ब्रेक कर दिया है, मतलब जो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं। लास्ट सेवन डेज में अगर हम देखें यहाँ पर काफ़ी सारे कॉइन्स आपको अच्छे खासे डाउन में मिलेंगे। बीटीसी ऑलमोस्ट 11% है और ऑल्ट कॉइन्स आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लगभग यहाँ पर 12 से 20% तक गिरे हुए हैं। सोलाना लगभग 20% डाउन में आ चुका है और अभी ट्रेड कर रहा है 32 पर। इसके अलावा XRP, Dogecoin, Shiba Inu, Polkadot काफ़ी सारे कॉइन्स यहाँ पर अच्छे खासे डाउन में चले गए। लगभग shiba inu भी 16% डाउन में लास्ट 24 आवर्स में अगर आप देखें 0.43 और यहाँ पर जो वन का एरिया इसने होल्ड करके रखा था उससे ये थोड़ा यहाँ पर नीचे की ओर आ रहा है। इंडियन Exchanges की अगर हम बात करें, एक काफ़ी बड़ा कंसर्न इंडियन Exchanges को लेकर ये है कि यहाँ पर जो उनका ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गिरता हुआ नजर आ रहा है। मतलब अगर हम यहाँ पर 30% टैक्स की बात करें, अप्रैल फर्स्ट से शुरू हो गया था, 1% का टीडीएस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला था, वो भी यहाँ यहाँ पर शुरू हो चुका है जुलाई फर्स्ट से। तो कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम पर देखने को मिल रहा है। वजीरएक्स जिसका एक समय ट्रेडिंग वॉल्यूम ऑलमोस्ट यहाँ पर नाइन्टी मिलियन डॉलर के आसपास होता था, अभी के समय में अगर आप देखें यहाँ पर ये ट्रेडिंग वॉल्यूम घटकर almost four million dollar, three million dollar के अराउंड आ चुका है, जो काफ़ी बड़ा कंसर्न है यहाँ इंडियन Exchanges के लिए, क्योंकि अगर यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम गिरेगा इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है वो बहुत कम की जा रही है इन्वेस्टर्स के द्वारा, वो यहाँ पर ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं, ट्रेडिंग नहीं कर रहे तो ट्रेडिंग फीस से यहाँ पर डिडक्ट नहीं हो रही है और यहाँ पर जो रिवेन्यू है एक्सचेंजेस का वो जनरेट नहीं हो रहा है। और रिवेन्यू अगर जनरेट नहीं होगा तो फिर एक्सचेंजेस किस तरीके से वर्क करेंगे, क्योंकि उनको रिवेन्यू से ही यहाँ पर जो पैसा है वो मिल रहा है। तो ये काफ़ी बड़ा कंसर्न है, सिर्फ वजीरएक्स के साथ नहीं है। अगर हम coindcx की बात करें, ज़ेबपे की बात करें, coinswitch kuber की बात करें, काफ़ी सारे ऐसे बड़े एक्सचेंजेस हैं जिनका जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है ऑलमोस्ट यहाँ पर 80 टू 90% अभी डाउन में चल रहा है और ये काफ़ी बड़ा कंसर्न है। कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में अगर यहाँ पर मार्केट रिकवर करेगा तो हमें उम्मीद है कि इनका जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि पहली तो यहाँ पर टैक्स की खबर और दूसरा यहाँ पर बियर मार्केट चल रहा है, जिस वजह से ट्रेडिंग एक्टिविटी यहाँ पर कम होते हुए नजर आ रही है। अब एक सवाल यहाँ पर यह उठता है कि ये बियर मार्केट यहाँ पर कब खत्म होने वाला है। काफी टाइम से यहाँ पर जो लोग हैं वो काफी ज्यादा नुकसान में, काफी बड़ा लॉस उठाकर बैठे हुए हैं। कई लोगों ने ऑल टाइम हाई पर बाय किया, उसके बाद लगातार डाउन में जा रहा है, सेल भी नहीं कर पा रहे और अभी के समय में अगर सेल कर देंगे तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा नुकसान उन्हें हो जाएगा। लेकिन आपको एक बात यहाँ पर समझना है, बियर मार्केट पहले भी आए थे और वो काफ़ी टाइम तक चले भी थे, लेकिन अभी का जो बियर मार्केट है उसकी सिचुएशन थोड़ी सी अलग यहाँ पर लग रही है और काफ़ी टाइम से यहाँ पर जो बियर मार्केट है वो बना हुआ है। Those who bought held in the bear market in 2018-19 3000 dollar और 2014-15 200 डॉलर आर फाइन टुडे। यहाँ पर सीजेड बाइनेंस ने उन लोगों को जवाब दिया हुआ है जो CRYPTO MARKET को लेकर अभी काफ़ी ज़्यादा कंसर्निंग है, काफ़ी ज़्यादा चिंतित है, और उनका यही कहना है कि जो बियर साइकिल है वो हमेशा आता है और आपको यहाँ पर बियर साइकिल में थोड़ा सा अपने आप को पेशेंस के साथ रोक कर रखना है। मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको अपने क्रिप्टोज को सेल कर देना है, थोड़ा सा भरोसा आपको इन पर करना है अगर आपने इन्हें बाय किया हुआ है, क्योंकि इससे पहले भी जब 18-19 में यहाँ पर बियर मार्केट आया था थ्री थाउजेंड डॉलर के आसपास जो बीटीसी का प्राइस था, उसके पहले 14-15 में टू हंड्रेड डॉलर के आसपास था, और आज के समय में जो लोगों ने उस सिचुएशन में अपने आप को हैंडल किया होगा और रोक कर रखा होगा, आज आप देख सकते हैं बीटीसी का प्राइस किस रेंज पर हिट कर रहा है और किस रेंज पर बना हुआ है। मतलब कहीं ना कहीं वो लोग अभी काफी ज्यादा फायदे में है और फाइन है। तो आपको इस बात को समझना है। और यहाँ पर इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है नायब बुकेले को और सेलर को, माइकल सेलर जो लगातार यहाँ पर डीप में बीटीसी को परचेस करते हैं, एक काफी बड़ी क्वांटिटी में एक काफी बड़ा वेल आप इन्हें कह सकते हैं जिन्होंने यहाँ पर बीटीसी को होल्ड करके रखा हुआ है। नायब बुकेले ने यहाँ पर 80 बीटीसी को फिर से परचेस किया था, उनको भी यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है, क्योंकि इनका यही कहना था कि हमने यहाँ पर काफी सस्ते दामों में बीटीसी को उठाया हुआ है, तो ये आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं इन्हें एक फायदा देंगे और यही इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। मतलब अभी भी अगर आप देखें मार्केट में काफी सारे इन्वेस्टर्स है जो परेशान है, लेकिन उनको यहाँ पर अपने क्रिप्टोज को होल्ड करना चाहिए। जब ये बियर साइकिल कंप्लीट होगा कहीं ना कहीं यहाँ पर BULL मार्केट देखने को मिलेगा और जो नुकसान अभी आपको है कहीं ना कहीं वो रिकवर होता हुआ भी नजर आएगा। अब आते हैं अगली बड़ी अपडेट की ओर जो यहाँ पर फेसबुक मेटा से जुड़ी हुई है। Meta ending crypto project Novi after Mark Zuckerberg unveiled metaverse digital wallet. जहां पर मार्क जुकरबर्ग की एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, मेटा ने यहाँ पर जो अपना क्रिप्टो प्रोजेक्ट है उसे एंड कर दिया है। मतलब नोवी जो इनका वॉलेट यहाँ पर इनके द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसका यूज यहाँ पर काफी सारे होल्डर्स कर रहे थे, उसको अब ये यहाँ पर बंद करने वाले हैं। और ऐसी ही इन्होंने यहाँ पर अनाउंसमेंट की है कि जो इनका डिजिटल वॉलेट है वो अब यहाँ पर क्लोज किया जा रहा है। Meta platform formerly Facebook has announced the end of its crypto project Novi. Users are advised to withdraw funds as soon as possible. और यहाँ पर यूजर्स को इन्होंने एडवाइस किया हुआ है कि आप जल्द से जल्द अपने फंड को यहाँ पर विड्रॉ कर लें एज सुन एज पॉसिबल, क्योंकि यहाँ पर जो अनाउंसमेंट की गई है वो काफ़ी जल्द इंप्लीमेंट भी हो जाएगी। अगर हम इंप्लीमेंटेशन की बात करें कब ये इंप्लीमेंट होगी, तो यहाँ पर फ्राइडे के दिन अनाउंसमेंट हुई है मेटा की तरफ से, और जुलाई 21 को यहाँ पर यूजर जो है वो एबल नहीं रहेंगे, वो यहाँ पर मनी को ऐड नहीं कर पाएंगे नोवी अकाउंट्स में। अगर उनका नोवी वॉलेट है उस पर वो मनी ऐड नहीं कर पाएंगे। और सितंबर फर्स्ट से यहाँ पर जो नोवी ऐप है और नोवी ऑन व्हाट्सअप है वो अवेलेबल नहीं होगा और यूजर्स उसके साथ इंटरेक्ट नहीं कर सकते, मतलब अपने जो नोवी अकाउंट्स हैं उनमें यहाँ पर लॉगिन नहीं कर सकते। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट है। मेटावर्स प्रोजेक्ट जो है वो यहाँ पर अब क्रिप्टो के साथ नहीं है, मतलब मेटा जो है वो अब क्रिप्टो का जो अपना डिजिटल वॉलेट है उसे यहाँ पर बंद करने वाला है। तो जितने भी यूजर्स है वो अपने फंड्स को यहाँ पर विड्रॉल कर ले, ऐसी इन्होंने यहाँ पर चेतावनी दी हुई है। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब हम आपको मिलते किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.